बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो चलिए आज मैं आपके लिए एक छोटी सी रेसिपी लेकर आई हूँ, आटा गूंदने की रेसिपी। वो बच्चियाँ, वो मेरी बहनें जो बिल्कुल न्यू हैं और किचन का काम सीख रही हैं, वो ये वीडियो ज़रूर देखें। यहाँ पे मैंने लिया है एक किलो आटा, इसमें मैंने शामिल किया है वन टीस्पून नमक। अब मैं रूम टेम्परेचर पे पानी के साथ इसे गूंदना शुरू करूँगी और इसे अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें शामिल करने लगी हूँ नीम गर्म दूध, एक कप मैंने लिया है। इसमें थोड़ा थोड़ा सा मैं शामिल करूँगी और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। देखिए, अगर आप मेरे बताए हुए तरीके से रेसिपी ट्राई करेंगे तो इंशाल्लाह आपकी roti फूलेगी भी और सफ़ेद भी बनेगी और नरम भी होगी। दूध जो है roti को नरम कर देता है और फूलने में मदद करता है। अच्छे तरीके से मैं मिक्स करूँगी। ये देखिए, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि मैं आपके लिए अच्छी अच्छी रेसिपी लेकर आती रहूँ। अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद साथ साथ में हम बर्तन भी साफ़ करते रहेंगे ताकि सारा आटा जो है वो अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए और इसे दो से तीन मिनट तक मैं इसे गूंदूंगी। ये देखिए, इसमें मैंने कोई भी फ़ाइन आटा या मैदा शामिल नहीं किया। ये घर पे गंदम का आटा है जो चक्की से हम लेकर आते हैं, तो इसलिए इसकी roti इंशाल्लाह सफ़ेद बनेगी अगर आप इस तरीके से आटा गूंदेंगे। अच्छे तरीके से मैं बर्तन भी साफ़ कर लूँगी और आटे को भी दो से तीन मिनट गूंदने के बाद हम इसे रेस्ट देंगे। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपनी बच्चियों को इस तरीके से आटा गूंदना सिखाइए। देखिए, अब यहाँ इस कंडीशन में आने के बाद मैं इसे दस दस पाँच से दस मिनट तक के लिए कवर कर दूँगी कप रुमाल के साथ और इसे मैं रेस्ट दूँगी। ये देखिए, इस तरीके से पाँच से दस मिनट के बाद अब हम इसे दोबारा से गूंदेंगे। हल्के हाथ के साथ मैं इसे गूंद रही हूँ और अब मैं यहाँ पे शामिल करूँगी वेजिटेबल ऑयल। टू टेबल स्पून मैंने इसमें शामिल किया है और इसकी हम दूसरी तह लगाएंगे। यहाँ पे भी मैं शामिल करूँगी तेल।
वन टेबल स्पून, और इसे अच्छे तरीके से हाथ की मदद से गूंद लूँगी। देखिए, अब ये हमारा आटा रेडी है roti बनाने के लिए और इंशाअल्लाह ताला आज roti अच्छी बनेगी, फूलेगी भी, सफ़ेद भी होगी और नरम भी होगी और सूखेगी नहीं, पकाने के बाद भी नहीं सूखेगी। तो आप मेरे बताए हुए तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। ये देखिए, अल्लाह हाफिज़।